Sabarmati Online Classes में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी के अंतर्गत मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि है पुष्प, पुष्प की संरचना, इसके भाग का अध्ययन करेंगे। तो चैप्टर टू puspeey padpo me langig janan का ये हमारा भाग दो है। इसके पहले पार्ट वन भाग एक हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। तो नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पार्ट वन और क्लास ट्वेल्थ बायोलॉजी की प्लेलिस्ट का लिंक देखने को मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फ्लावर के बारे में, पुष्प के बारे में। तो पॉइंट वाइज पहले यहाँ पर थोड़ा सा इंट्रो लिखते हैं कि जो पुष्प है रूपांतरित प्ररोह होता है तने का। मीन्स जो पुष्प है ना, ये किससे बना है? तने से। तो जो तना है वो रूपांतरित हो गया है और रूपांतरित होकर के किसका निर्माण किया गया है? पुष्प का। तो इसीलिए हम लोग कहते हैं कि जो पुष्प होता है ये रूपांतरित प्ररोह होता है तने का। सेकंड पॉइंट पुष्प के बारे में बताते हैं कि पुष्प पौधों में लैंगिक जनन में सहायक होते हैं। कि किसी पौधे में पुष्प, फूल का क्या काम होता है, फूल क्यों होते हैं पौधों में? तो फूल का काम होता है लैंगिक जनन में सहायता करना। तो जो पुष्प होते हैं, जो फूल होते हैं, पौधों में लैंगिक जनन में सहायक होते हैं। तो ये हम फूल के बारे में, पुष्प के बारे में लिखते हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट हमारा पॉइंट आएगा पुष्प की संरचना। तो चलिए देखते हैं पुष्प की संरचना किस प्रकार से होती है। तो यहाँ पर हम लोग पुष्प की संरचना को ड्रा करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर इस प्रकार से हम संरचना बनाते हैं। इस प्रकार से हमारी पुष्प की संरचना होती है। तो यहाँ पर आपको पहले इस प्रकार से करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको गोलाकार आकृति बनानी है। ये गोलाकार आकृति हमारी अंडाशय होती है। तो इस प्रकार से आप लोगों को सबसे पहले संरचना बना लेनी है। उसके बाद यहाँ पर इस प्रकार से हम लोग बना देते हैं दलपुंज। इनको क्या बोलते हैं जो हमने बनाया अभी, ये हमारे कहलाते हैं दलपुंज। तो इस प्रकार से हम लोग दलपुंज पुष्प में बना देते हैं। उसके बाद यहाँ पर नीचे हम लोग बना देते हैं बाह्य दल, और बाह्य दल के बाद यहाँ पर हम लोग डंठल बना देते हैं। तो इस प्रकार से हम बनाते हैं। यहाँ से इस प्रकार से हम लोग दिखाते हैं कि जो नर जनन भाग होता है, नर युग्मक, इसमें जो पुंकेसर होता है उसको यहाँ पर हम लोग इस प्रकार से बना देते हैं। उसी प्रकार से इस साइड में भी हम लोग पुंकेसर को इस प्रकार से बना देंगे। तो इस प्रकार से ये हमारी पुष्प की संरचना हो जाती है। अब यहाँ पर हम लोग करते क्या है, इसमें बीजांड बना देते हैं। इसमें क्या बना देते हैं, इस प्रकार से संरचना करके इसमें हम लोग बीजांड बना देते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि पुष्प की संरचना किस प्रकार से बनाई जाती है। अब यहाँ पर हम लोग इसका नामकरण कर लेते हैं कि पुष्प के अंदर किस भाग को किस नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग नीचे से शुरू करते हैं। ये बाहरी भाग है पुष्प का हमारे, तो ये पुष्प का बाहरी भाग है, इसको बोलते हैं बाह्य दलपुंज। इस पूरे को क्या बोलेंगे, बाह्य दल पुंज बोलेंगे, बाह्य दल पुंज। तो ये पूरा हमारा नीचे के जो बनाए गए हैं बाहरी भाग, इसको बोलेंगे बाह्य दल पुंज। अगर केवल एक लेंगे तो वो दल कहलाएगा, एक क्या कहलाएगा? दल, और उसका पूरा का पूरा समूह दलपुंज कहलाएगा, क्योंकि ये बाहरी है तो बाह्य दलपुंज कहलाएगा। ये पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को। नेक्स्ट जो हमने इस प्रकार से जो कलियां बनाई हैं ये हमारी कहलाती हैं दलपुंज। ये क्या कहलाती हैं? दलपुंज। तो इनका पूरा समूह दलपुंज कहलाएगा और केवल एक की बात करें तो ये हमारा दल हो जाएगा। तो एक की बात करें तो दल हो जाएगा और पूरे की बात करें तो ये दलपुंज कहलाएगा। तो इस प्रकार से ये नीचे वाले बाह्य दलपुंज हैं और ये जो ऊपर हमने कलिका के जैसी बनाई है ये हमारी दलपुंज नाम से जानी जाती है, तो ये भी दलपुंज हो जाएगा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पर इस प्रकार से जो हमने दोनों डंठल निकाले हुए हैं ये हमारे पुंकेसर कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? पुंकेसर। तो यहाँ पर नामकरण में हम लोग लिख देते हैं पुंकेसर। और जो पुंकेसर होता है ये नर युग्मक होता है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा नर युग्मक है। तो जो पुंकेसर होता है वो क्या होता है? नर युग्मक होता है। तो आगे हम पुंकेसर के बारे में भी जानेंगे कि पुंकेसर में कौन कौन से भाग होते हैं। तो ये हमारा क्या हो गया? पुंकेसर हो गया। पुंकेसर के ऊपर इस प्रकार से आपको संरचना दिख रही होगी, इसको बोलते हैं पराग कोश। इसको क्या बोलते हैं? पराग कोश बोलते हैं। तो इसे बोलते हैं पराग कोश। अब पराग कोश के अंदर जो कण होते हैं उनको बोला जाता है पराग कण। उनको क्या बोलते हैं? पराग कण। तो एकदम सिंपल ये पॉइंट आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। जो बाहरी भाग है ये बाह्य दलपुंज कहलाएगा, ये हमारी कहलाएंगी दलपुंज। ये हमारे पुंकेसर हैं, पुंकेसर नर युग्मक होता है और पुंकेसर के आगे का जो भाग होता है ये हमारा पराग कोश होता है। और पराग कोश के अंदर जो कण मौजूद होते हैं उनको क्या बोलते हैं? पराग कण बोलते हैं। तो ये जो डंठर हमारी होती है, पुंकेसर की बात करें तो पुंकेसर में ये जो डंठर होती है, ये वाली डंठर, इसको हम लोग बोलते हैं पुतंतु। इसको क्या बोलते हैं? पुतंतु बोलते हैं। इस पूरे भाग को हम लोग बोलते हैं पुंकेसर, लेकिन जो डंठर वाला भाग है इसको बोलते हैं पुतंतु। इसको क्या बोलते हैं? पुतंतु बोलते हैं। और इसके आगे वाले भाग को, ये जो फूला हुआ भाग है, इसको बोलते हैं परागकोश, जो कि हम लोग सीख चुके हैं। अब यहाँ पर बात करें तो ये जो ऊपर फूला हुआ भाग है हमारा, ये कहलाता है वर्तिकाग्र। ये क्या कहलाता है? वर्तिकाग्र कहलाता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर वर्तिकाग्र लिख देते हैं। वर्तिकाग्र ये वाला भाग हमारा कहलाता है। उसके बाद ये वाली जो संरचना है यहाँ पर, ये हमारा कहलाता है वर्तिका। ये क्या कहलाएगा? वर्तिका। तो इस प्रकार से हम लोग यहाँ पर वर्तिका भी लिख देते हैं। वर्तिका के बाद ये हमारा जो आगे का भाग होगा, ये यहाँ पर गोलनुमा जो संरचना है ये कहलाती है अंडाशय। ये क्या कहलाती है? अंडाशय। तो इसे हम लोग लिख देंगे यहाँ पर इस प्रकार से ये हमारा अंडाशय हो गया है और अंडाशय के अंदर ये जो संरचना आपको दिख रही है ये हमारे बीजांड हैं। तो इसके लिए यहाँ पर हम लोग लिख देते हैं बीजांड। अंडाशय में क्या मौजूद होता है? बीजांड मौजूद होता है। तो इस प्रकार से पुष्प की ये संरचना आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। इसमें वर्तिकाग्र होता है, वर्तिका होता है, परागकोश होता है, परागकोश के अंदर परागकण होते हैं, पुंकेसर होता है, ये नर युग्मक होता है, दलपुंज होते हैं, बाह्य दलपुंज होते हैं, अंडाशय होता है और बीजांड होते हैं। इसमें ये जो संरचना बनी हुई है हमारी, ये मादा युग्मक का भाग होता है। तो मादा युग्मक के रूप में यहाँ पर जायांग आता है, इसको पूरे को बोलेंगे जायांग। जायांग में हमारे अंडाशय मौजूद रहता है। तो इस प्रकार से इस फिगर को हम लोग बना लेते हैं। ये हमारी पुष्प की संरचना है। अब एक एक हेडिंग डाल डाल के हम लोग लिखेंगे कि पुष्प के कौन से अंग हैं जो जनन में सहायक होते हैं और कौन से ऐसे अंग हैं जो आवश्यक हैं कि वो अंग हो ना तो जनन होगा ही नहीं, और जो सहायक अंग हैं अगर वो मौजूद नहीं है तब भी जनन हो सकता है, लेकिन जो आवश्यक अंग हैं अगर वही नहीं रहेंगे तो जनन कैसे होगा। तो हम लोग सीखते हैं कि पुष्प में कौन-कौन से सहायक चक्र हैं और कौन-कौन से आवश्यक चक्र हैं। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि जो हमारा पुष्प होता है इसमें सहायक चक्र हैं बाह्य दलपुंज और दलपुंज। तो जो बाह्य दलपुंज होता है और दलपुंज होता है ये हमारे होते हैं सहायक चक्र। तो इस प्रकार से फिगर में समझते हैं कि ये जो हमारे बाह्य दलपुंज हैं और ये जो हमारे दलपुंज हैं ये दोनों क्या करते हैं, ये दोनों पुष्प के जनन में केवल सहायक होते हैं। तो ये दोनों नाम आप लोगों को याद हो गए होंगे कि बाह्य दलपुंज और दलपुंज ये दोनों क्या होते हैं, जनन में सहायक होते हैं। आवश्यक अंग की बात करें तो पुमंग और जायांग होता है। पुमंग जो होता है ये नर भाग होता है और जायांग जो होता है ये मादा भाग होता है, मीन्स स्त्रीलिंग का भाग होता है। तो पुमंग और जायांग ये दो चक्र हमारे आवश्यक होते हैं। पुमंग हमारा पुंकेसर वाला भाग है और जायांग हमारा अंडाशय वाला भाग है। तो इस प्रकार से पुमंग और जायांग ये आवश्यक चक्र हैं कि अगर पुष्प में पुमंग वाला भाग नहीं है या जायांग वाला भाग नहीं है तो वो पुष्प में जनन नहीं होगा। तो पुष्प के अंदर पुमंग और जायांग ये आवश्यक चक्र हैं। अब एक एक पॉइंट को समझते हैं कि पुष्प में एक एक जो पॉइंट है इनका काम क्या है, इनका यूज़ क्या है, क्यों मौजूद हैं, क्या करते हैं। तो सबसे पहले आता है बाह्य दलपुंज। सबसे पहली हेडिंग हमारी पड़ती है बाह्य दलपुंज, जिसे हमने देखा कि पुष्प के अंदर सबसे बाहरी वाले भाग को हम लोग बोलते हैं बाह्य दलपुंज। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि यह पुष्प का सबसे बाहरी चक्र होता है। पुष्प का सबसे क्या होता है, बाहरी चक्र होता है बाह्य दलपुंज। इसकी इकाई बाह्य दल कहलाती है। तो इसकी एक इकाई को हम लोग बोलेंगे बाह्य दल।
पूरे दलपुंज को बोलेंगे बाह्य दलपुंज, और केवल एक को उठाया जाए तो उसे कहा जाएगा बाह्य दल, यानी कि बाह्य दलपुंज की इकाई बाह्य दल कहलाती है। यह पुष्प के भीतरी अंगों को सुरक्षा करता है। तो जो पुष्प हमारा जो फूल होता है उसके भीतरी अंगों को सुरक्षा प्रदान करता है, क्योंकि अगर ये बाह्य दलपुंज नहीं रहेगा तो जो अंडाशय है, जो बीजांड है, इनको नुकसान हो सकता है। तो जो हमारे बाह्य दलपुंज होते हैं ये पुष्प के भीतरी जो भाग है, भीतरी जो अंग हैं, इनको सुरक्षा प्रदान करते हैं। ये सामान्यतः हरे रंग के होते हैं। आपने गुलहड़ का फूल देखा होगा, उसमें भी पाया जाता है। तो ये मुख्यतः जो होते हैं बाह्य दलपुंज, ये हरे रंग के होते हैं। तो ये पॉइंट भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं दलपुंज। जो हमारा दलपुंज होता है यह पुष्प का दूसरा चक्र है, क्योंकि हमने देखा सबसे बाहरी चक्र यानी प्रथम चक्र बाह्य दलपुंज था। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि दलपुंज जो होता है ये पुष्प का दूसरा चक्र होता है, और इसकी जो इकाई होगी मीन्स एक को हम क्या बोलेंगे, दल बोलते हैं। एक को क्या बोलते हैं, दल बोलते हैं। और ये सामान्यतः रंगीन होते हैं, जैसे कि आप लोगों ने गुलहड़ का फूल देखा होगा, उसमें जो कलिका होती है वो लाल रंग की होती है। तो दलपुंज हमारा गुलहड़ में लाल रंग का दिखता है। तो ये सामान्यतः रंगीन होते हैं। यह कीटों को आकर्षित कर कीट परागण में सहायक होते हैं। तो जो दलपुंज होते हैं ये क्या करते हैं, कीटों को आकर्षित करते हैं और आकर्षित करने पर कीट जो परागण होता है उसमें सहायता प्रदान करते हैं। तो जो दलपुंज होते हैं ये करते क्या है, कीटों को आकर्षित करते हैं और कीट परागण में सहायक होते हैं। यहाँ एग्जाम्पल से हम समझें कि यहाँ पर ये हमारा कोई पुष्प का पेड़ है, यहाँ पर आकर के कोई कीट बैठ गया, यहाँ पर कोई कीट आकर के बैठ गया, तो वो क्या करेगा, कीट अपने साथ यहाँ पर जो परागकण मौजूद है उसको चिपका लेगा। उसके बाद ये जा करके दूसरे पुष्प पर बैठ जाएगा, तो ये आकर के दूसरे पुष्प पर बैठ जाएगा। तो अपने साथ ये तो परागकण लाया है ना, लेकिन अब इस परागकण को इस फूल के अंदर आकर्षित कौन करेगा, तो वो काम करते हैं दलपुंज। वो काम कौन करते हैं, दलपुंज करते हैं। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि यह कीटों को आकर्षित कर कीट परागण में सहायक होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं पुमंग। नेक्स्ट पॉइंट कौन सा है, पुमंग। ये हमारा नर जनन का भाग होता है, मीन्स एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि यह नर युग्मक होता है। तो पुमंग की बात करें तो इसकी इकाई को हम लोग पुंकेसर बोलते हैं। पुमंग की इकाई को क्या बोलते हैं, पुंकेसर बोलते हैं। तो पुंकेसर अभी हमने फिगर में देखा, तो पुमंग की इकाई को पुंकेसर कहते हैं। पुंकेसर के दो भाग होते हैं, कौन कौन से, तो पहला भाग परागकोश होता है और दूसरा भाग होता है पुतंतु। जैसा कि हमने फिगर में भी देखा है कि जो हमारा पुमंग होता है इसके दो भाग होते हैं। पुमंग के कितने भाग होते हैं, दो भाग होते हैं। हमारा पुंकेसर होता है जो कि नर युग्मक भाग होता है और इसमें परागकोश होता है। तो पुंकेसर और परागकोश ये दो भाग होते हैं पुमंग के। तो यहाँ पर हम इस प्रकार से बताते हैं। पुमंग पुष्प का नर जनन होता है। पुष्प के अंदर जो नर जनन होता है वो कौन होता है, वो पुमंग होता है। यह पुष्प का तीसरा चक्र है। तो यह हमारा तीसरा चक्र है, क्योंकि पहला चक्र हम लोगों ने देखा बाह्य दलपुंज, सेकंड जो हमारा दूसरा चक्र है वो दलपुंज और तीसरा हमारा चक्र हो जाता है पुमंग। तो ये पुष्प का तीसरा चक्र होता है। नेक्स्ट एंड फोर्थ हम लोग देखते हैं जायांग के बारे में। जायांग जो होता है ये मादा जनन अंग है। कैसा है? मादा जनन अंग का भाग है। तो यह पुष्प का मादा जनन अंग है। पुष्प का क्या है ये? मादा जनन अंग है। यह पुष्प का चौथा चक्र है। तो आप पॉइंट वाइज भी देख सकते हैं, जैसा कि हमने पॉइंट वाइज सीखा है। तो यह पुष्प का चौथा चक्र होता है। जायांग की इकाई को स्त्री केसर कहते हैं। पुमंग की इकाई को पुंकेसर और जायांग की इकाई को स्त्री केसर कहते हैं। तो यहाँ पर हम बताते हैं कि जायांग की इकाई को स्त्री केसर कहते हैं। स्त्री केसर के तीन भाग होते हैं। कौन-कौन से? वर्तिकाग्र होता है, वर्तिका होता है और अंडाशय होता है। तो स्त्री केसर जो होता है इसके तीन भाग होते हैं। कौन-कौन से भाग होते हैं? तो वर्तिकाग्र हमारा हो गया ये ऊपर वाला, उसके बाद ये वाला भाग वर्तिका हो गया और उसके बाद ये वाला भाग हमारा पूरा कहलाएगा अंडाशय। तो वर्तिकाग्र, वर्तिका और अंडाशय ये भाग होते हैं जो जायांग के अंतर्गत आते हैं। तो इस प्रकार से आप लोगों को जो हमारा कंप्लीट क्वेश्चन है पुष्प के बारे में, पुष्प की संरचना के बारे में और इसके भाग, ये आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। Thank you.